Hello students, welcome back to elitetutors. चलिए इस वीडियो में हम दूसरी इकाई का पाठ क्रमांक छठा, जो एक कविता है कव्वाली के रूप में, वो देखने वाले हैं, जिसका नाम है हम उस धरती की संतति हैं, मतलब औलाद हैं, संत, संतान है, जिसको लिखा है कवि उमाकांत मालवीय। तो इस कव्वाली में, इस कविता में एक हिसाब से डिबेट हो रहा है, ऐसा समझिए। एक तरफ लड़के हैं और एक तरफ लड़कियां हैं, और ये कव्वाली है, और कव्वाली आप जानते हो अगर उसे धुन में गाया जाए तो कितना अच्छा लगेगा आपको, पर यहाँ वो नहीं हो सकता है। तो चलिए, लड़कों ने यहाँ से यहाँ तक गाया है, कहा है लड़कियों को, और बदले में जो जवाब मिला है वो इसके यहाँ से शुरू हुआ, इसके बाद और फिर आखिर में क्या हुआ, इसे तीन चरण में इसको अलग-अलग बताया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। हम उस धरती के लड़के हैं जिस धरती की बातें क्या कहिए अजी क्या कहिए हाँ क्या कहिए। तो लड़के ये कहते हैं कि हम उस धरती के लड़के हैं जिस धरती की जो बातें हैं, अरे क्या कहिए, क्या आप बोल पाओगे, क्या बात है, अजी क्या कहिए, हाँ क्या कहिए। यह वह मिट्टी जिस मिट्टी में खेले थे, तो ये जो हम जिस धरती पे जन्म लिए हैं ये वो मिट्टी है जिस मिट्टी पे खेले थे यहाँ ध्रुव से बच्चे, ध्रुव जैसे बच्चे। तो देखिए यहाँ पे ये जो बॉक्स मैं आपको बता रहा हूँ कि ध्रुव, फिर प्रहलाद, फिर भरत, जयमाल पत्ता, ये जो भी बॉक्स में आप देख रहे हो ये वो महान लोग हैं जिन्होंने इस धरती पे जन्म लिया। तो इन सभी महान लोगों के बारे में डिटेल जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा, जहां पे आप जाके देख सकते हो, पढ़ सकते हो कि ये लोग कौन थे, इनकी क्या, इनका क्या इतिहास रहा है। यहाँ पे जो लड़कों ने बताया है, इसके आगे जब हम यहाँ पे देखेंगे तो लड़कियों ने क्या, किन महान स्त्रियों के नाम बताए हैं, ये भी हम देखेंगे। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लीज़ आप कुछ देर के बाद ज़रूर जाइएगा और ये इनके बारे में आप देख लीजिएगा। इसमें आपको सिर्फ इनके नाम याद रखना है। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं। तो लड़कों ने बोला कि यह वह मिट्टी, मतलब ये वो धरती है जिस मिट्टी में, जिस धरती के मिट्टी में खेले थे यहाँ ध्रुव जैसे बच्चे, महान ध्रुव जैसे बच्चे। तो हमारी किस्मत कितनी आगे है हम लड़कों की। फिर आगे और बताया उन्होंने कि यह मिट्टी हुए प्रहलाद जहाँ, ये वो मिट्टी है, ये वो धरती है जहाँ प्रहलाद जैसे महान पुरुष हुए, जो अपने लग्न के थे सच्चे, जो अपने लग्न यानी तपस्वी, जिनको तपस्या करना पड़ा था तो बहुत सच्चे थे वो और अच्छी तरह उन्होंने तपस्या किया था, उनके पिताजी ने भी। तो ये दूसरा एग्जाम्पल दिया। फिर लड़कों ने कहा कि शेरों के जबड़े खुलवा कर थे जहाँ भरत दतुली गिनते। तो ऐसे भी एक शख्स, एक शख्सियत यहाँ पे इस धरती पे जन्मे थे जिनका नाम भरत था, जिन्होंने ऐसा इतना बहादुरी का काम किया था, ऐसा समझिए कि शेरों के जबड़े खोल दिए थे और उसमें दांत गिन दिए थे, मतलब इतना बहादुर थे। और जिसके नाम पे आपको आपका देश का नाम भी भारत जो पड़ा है वो भी आप याद रखिए। दतुली मतलब दांत, तो ये महान काम, मतलब एक शूरता की काम के बारे में बताया है। जयमल पत्ता अपने आगे थे नहीं किसी को कुछ गिनते। तो जयमल पत्ता ये लोग अपने आगे किसी को नहीं गिनते थे।
तो यहाँ पे ध्रुव, प्रहलाद, भरत, जयमल, पत्ता, इन महान लोगों का एग्जाम्पल उदाहरण देते हुए बच्चों ने लड़कियों की तरफ बोला कि हमारी हस्ती क्या है ये तुम जान लो और हम तुमसे श्रेष्ठ हैं ये मान लो। इस कारण हम तुमसे बढ़कर हम सबके आगे चुप रहिए। तो यही कारण है कि हम लड़कियों से बढ़कर हैं और हम सबके आगे आप चुपचाप रहिए। लड़कियों को इन्होंने बोला, अजी चुप रहिए, हाँ चुप रहिए, हम उस धरती के लड़के हैं। तो हम इस धरती के लड़के हैं जहाँ पे ऐसे ऐसे लोग जन्मे थे, तो आप लोग चुप रहिए, कुछ मत बोलिए। अब शुरू हो रहा है लड़कियों की तरफ से, तो उन्होंने क्या बोला कि बातों का जनाब शऊर नहीं, मतलब ढंग नहीं, ऐसा समझिए, सिर्फ इतना ही समझिए कि ढंग नहीं है, मतलब बातें किस तरह करना चाहिए। अजी जनाब मतलब जनाब एक संबोधित वर्ड है, तो आपको उसका शऊर नहीं है, आपको उसका ढंग नहीं है। शेखी ना बघारे, स्वयं अपनी प्रशंसा ना करें, मतलब अपने मुंह से अपनी तारीफ ना करें। हाँ चुप रहिए, चुप रहिए, आप ज़्यादा मत बोलिए। हम उस धरती की लड़की हैं, तो अब हमारी बात सुने कि हम उस धरती की बेटियां हैं, लड़की हैं, जिस धरती की बातें। चलिए आगे देखते हैं। अजी क्या कहिए, हाँ क्या कहिए, मतलब अब जवाब सुनिए लड़की लड़कियों के तरफ से लड़कों के लिए। जिस मिट्टी में लक्ष्मीबाई जी जन्मी थी झांसी की रानी, जो आप अच्छी तरह जानते हो लक्ष्मीबाई के बारे में, तो ऐसी महान स्त्री का जन्म इसी धरती पे हुआ है। रजिया सुल्ताना दुर्गावती जो खूब लड़ी थी मर्दानी, तो ऐसे ऐसे जो स्त्री थी जिन्होंने मर्दानी जैसे मतलब ब्रेवरी बहादुरी से लड़ाई किया था, ऐसे स्त्रियों का जन्म जो है हमारी धरती पे हुआ था। जन्मी थी बीबी चांद जहाँ पद्मिनी के जौहर की ज्वाला, तो जहाँ पे जन्म हुआ था बीबी चांद का, जहाँ पे जन्म हुआ था पद्मिनी का, और पद्मिनी के जौहर की ज्वाला। तो जौहर की ज्वाला जो है ये आप थोड़ा सा समझिए कि राजस्थान में प्राचीन समय में प्रचलित प्रथा, मतलब एक राजस्थान में पुराने ज़माने में एक प्रथा चलती थी, इसमें स्त्रियां विदेशी आक्रमणकारियों से अपने स्वाभिमान की रक्षा के लिए अग्नि में प्रवेश कर प्राणों की आहुति दे देती थी। मतलब अगर विदेशियों ने, गैर लोगों ने अगर हमारे ऊपर हमला किया है तो हम अपने आप को उनके हवाले नहीं कर देंगे, अपने स्वाभिमान को बचाए रखने के लिए हम अपनी जान दे देंगे पर अपने आप को उनके हवाले नहीं करेंगे। तो वो अपने प्राणों की आहुति दे देते थे, यानी आग में कूद कर अपनी जानों को दे देते थे, लेकिन अपना स्वाभिमान खोते नहीं थे। तो ऐसी स्त्रियां इस धरती में जन्म ली हैं, ये लड़कियों का कहना है। फिर आगे और भी बताया उन्होंने, सीता सावित्री की धरती, मतलब ये धरती सीता की है, ये धरती सावित्री की है। जन्मी ऐसी ऐसी बाला, मतलब ऐसी ऐसी स्त्रियों का जन्म इस धरती पे हुआ है, तो अब आप क्या कहोगे। फिर उन्होंने अंत किया और बोला कि गर डींग जनाब उड़ाएंगे, मतलब अगर आप डींग उड़ाओगे, बड़ी बड़ी बातें करोगे तो मजबूरन ताने सही है। तो हमारे तरफ से भी सुनिए और फिर ताने ज़रूर सुनिए, सही है, उसको बर्दाश्त करिए, ताने सही है, ताने सही है, फिर एंड किया है।
हम उस धरती की लड़कियां हैं, तो हम भी उस धरती की लड़कियां जहाँ पे ऐसी स्त्रियों का जन्म हुआ है। तो अब एक तरफ से लड़कियों ने काफ़ी कुछ बोला और एक तरफ से लड़कों ने बोला। अब लड़के समझ गए कि लड़कियां इनका मुंह तोड़ जवाब दे रही हैं, तो लड़कों लड़कों ने फिर से क्या बोला, यूँ आप खफा क्यों होती हैं। तो उन्होंने बोला कि चलिए अब आप खफा मत होइए, टंटा काहे का आपस में, मतलब अब लड़ाई क्यों आपस में करेंगे। मतलब उनको ये मानना पड़ा कि कि अगर हम कुछ बोलेंगे तो हम हमें जवाब भी अच्छे से सुनने मिलेंगे। हमसे तुम या तुमसे हम बढ़ चढ़कर क्या रखा इसमें, तो हमसे तुम या तुमसे हम, ऐसा बढ़ चढ़कर अगर हम करेंगे तो क्या रखा है इसके अंदर। झगड़े से न कुछ हासिल होगा, मतलब झगड़े से कुछ हासिल न होगा, रख देंगे बातें उलझा के, और ये झगड़ा करेंगे तो बातें उलझ जाएंगी। कितनी समझदारी की बात बताने शुरू हुए लड़कों की तरफ से। बस बात पते की इतनी है, तो बात एक ही है पते की कि ध्रुव या रजिया, चाहे ध्रुव की बातें करिए या रजिया सुल्तान की बात करिए, भारत माँ के, मतलब दोनों भी तो भारत माँ के ही हैं। भारत माता के रथ के हैं हम दोनों ही दो दो पहिए। तो भारत माता के जो रथ हैं उनके जो दो पहिए होते हैं, एक पहिया लड़के हैं तो दूसरी पहिया लड़कियां हैं, एक पहिया महान पुरुष हैं तो दूसरी पहिया महान स्त्रियां हैं। अजी दो पहिए मतलब हम दो पहिए हैं तो अजी दो पहिए, हाँ दो पहिए, हम उस धरती की संतति हैं, तो हम उस धरती के संतान हैं। तो ये कविता एक तरफ से देखा जाए तो बिल्कुल डिफ़िकल्ट नहीं है। यहाँ पे सिर्फ आपको महान स्त्रियों के और महान पुरुषों के नाम याद रखना है, उसके बाद आप इसको खुद से लिख भी सकते हो और एक दो बार समझने के बाद ये आपको अच्छी तरह या, समझ में भी आ जाएगा। चलिए ये यहाँ पे कविता ख़त्म होता है, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much.